आज के वक्त में भी हमारे देश के लोग खास फूज चड़ी बूटियों पर विश्वास करते हैं क्यूंकि इससे अनेको परकार के रोग दूर हो जाते हैं हम आपको एक ऐशी ही आईरवेदिक आउसदी के बारे में बताने वाले हैं जिसके परियोग से आफसरीर के कई गंभीर रोगों से चुटकारा पा सकते हैं तरशल हम बात कर रहे हैं बर्गत के पेड़ की जो हमारे धरंग जन्तों में भी बड़ा ही पावराडिंग महत्त होने के शाथ ही हमारे स्वास के लिए बेहत फाइदे मन्द है वहीं इसका उपयोग आईरवेद में एक आउसदी के रूम में भी किया जाता है इसका पेड़ आपको पूरे देश में हर जगे पर आसानी से मिल जाएगा इसके पत्ते दूद वा च्छाल में कैलसियम एंटी वैक्टरियल गुड बहुत ही जादा होते हैं जिससे ये हमें कई रोगों से बचाता है वहीं जिला अस्टाल बाराबंकी के चिके तिसक डाक्टर आमिक वर्मा एमडी मेडिशिन ने बताया वैशे तो बर्गत के पेड़ को हमारे देश में कई नामों से जाना जाता है इसकी पतियों दूर छाल में पहुत ही जादा असरी गुड़ पायजाते हैं इसकी पतियों से जो दूर निकलता है इसमें केलसियं की मातरा बहुत ही अधिक होती है जिन महिलाओं या बच्चों की हड़ियां कमजोड होती हैं उन सब को इसका पांच से छे बून दूस सहद या छीने मिला कर सुबा खाली पेट पानी के साथ पेवन करने से हड़िया मजबूत होती है साथ ही साथ जिनको पित की समस्या थाइराइड गर्मी से पसीना ज़्यादा आता है ऐसे में उन लोगों को इसके दूद का इस्तिमाल करना चाहिए जो पित की बढ़ी हुई मातरा को काफी हद तक कंड्रोल कर देता है इसके अलावा जिन महिलाओं के किल्नी में इस्टोन होती है जिससे उनके यूरिन में जलन होती है उस अवस्था में इसकी छाल का काहा बना कर पीने से काफी ला मिलता है क्यूंकि इसके दूद में बहुत ही जादा इंटी प्रापर्टी गुल होते है साथ ही साथ अगर कहीं घाओ हो गया हो या कट लग लग गया हो खून बहरा हो वहाँ पर इसके दूद लगा लिया जाए तो घाओ भर देता है और खून तुरंद बंद कर देता है इसके अलावा इसकिन प्रावलम जैसी किसी के छेहरे पर दाल धब्बे या छेहरे निकल आते हैं वहाँ पर इसके दूद का छाल का काढ़ा बना कर पीने से इन समस्याँ से चुपकारा मिल जाता है कि अधर मैं बारावां के डिस्ट्री पास्पिरल में रिदी चिकट्सा के पर पर दाल था बर्गत कि जहां सवाल किया इंग्रिश में तो बन्यान बोलता है सभी उप जानता है और बर्गत रसे तो हिंदू धरब में इसको काफी पवित्र नजर से देखा जाता है और इसका यूज भी एक पूजा पाट में किया आता है लेकिन और जहां पर आयवेद का बात आता है तो वहां पर इसका तर्णा इसकी पत्ती इसका दूद इसकी जड़ा हर इक चीज का अपना और शरी भी लोग लाग लाग रूप में कैल्शियम बहुत अतिलिक भात्रा ह होता है दो शुरुबात नेULच न्यक्ति का काम बहुत बहुत यह बहुत शरीजं दलागे के भून दाए ट्राहिए और बहुत आप करना जाए मैं एसके दूद का ये तासिर इसके बहुत खंडी होती है कि इसके विज़ई सी ओक्रापना पवारी कें उसके अझना, ना eats हूते हुए तो वहां पर इसके छाल को बारी पीस करकी तो गरम पार्यार में इसको लेने से बहुत ही जल्दी आराम हो जाता है और वो परिशानी तो प्रिशानी तो इसमें दूर में इंटिवर्टी प्रपर्टिस काफी होते हैं इंटिवर्टी प्रपर्टी के चलते हैं अगर कोई घाव हो है इसके में कट लग दे रहे हैं खुन बहरा हो तो दूद की चार्च शेवी नगर वहां पर लगा लिया है तो घाव को घरने में बहुत जिंदर बहुत करता है और तो व्यट को वहां पर जामाल जाता है जिससे प्रिशाओ वोर्कावता है घावता है से होगा जाता है